Hello all and welcome back again to modern history series. Modern history की सीरीज़ में लास्ट क्लास में हम लोगों ने देखा हुआ था एनसीएम के बारे में, नॉन कॉपरेशन मूवमेंट के बारे में, और हम लोगों ने देखा था किस तरीके से नॉन कॉपरेशन मूवमेंट पहले अपने जेनिथ तक पहुंचता है, सब लोग इसमें पार्टिसिपेट करते हैं, हिंदू मुस्लिम या फिर वुमेन, सब लोग इसमें पार्टिसिपेट करते हैं। और एंड में फिर ये मूवमेंट जब अपने चरम पर था तभी चौरी चौरा में एक वॉयलेंस हो जाती है, वहाँ पर एक जो है थाना, वहाँ उसको जो है आग लगा दी जाती है। और उसके बाद से अल्टीमेटली गांधी जी ने बारदोली से इस एनसीएम मूवमेंट को वापस ले लिया था। और इस मूवमेंट के वापस लेने के बाद ही तुरंत जितने भी ब्रिटिश थे वो एक्शन में आ गए और एक्शन में आने के बाद में जितने भी लीडर्स थे सबको फिर गिरफ्तार कर लिया गया था। तो इस दौरान में जब गिरफ्तारी हुई थी तो जितने लोग गिरफ्तार कर लिए गए थे तो वो तो खैर जेल चले गए। 1924 में फिर अल्टीमेटली गांधी जी को रिहा कर दिया जाता है, फ्री कर दिया जाता है। हम लोगों ने देखा था कि नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट के दौरान में जब सेशन हुई थी कांग्रेस की सेशन, वहाँ पर दो लोग डिवाइड हो गए थे। एक लोग थे, एक तरफ लोग थे जो बेसिकली चाहते थे इलेक्शन में पार्टिसिपेट करना, वहीं दूसरी ओर जो है वो कुछ लोग, कुछ क्रांतिकारी लोग थे, उन्होंने ये कहा था कि नहीं, हमें कंप्लीट बायकॉट करना चाहिए हर तरीके से, चाहे वो इलेक्शन ही क्यों ना हो। तो जो इलेक्शन के बारे में बोल रहे थे, इलेक्शन की जो शुरुआत है वो एक्चुअल में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1939 से 1919 से होती है। और यहाँ पर रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट के लिए 1919 का जो एक्ट आता है उसमें बताया जाता है। साथ ही साथ में प्रोविंशियल Elections के बारे में भी चीज़ें बोली जाती हैं। एनसीएम मूवमेंट चल रहा होता है, 1 अगस्त 1920 को फिर स्टार्ट होती है और चौरी चौरा 5 फरवरी 1922 को हो जाती है। This is not 20, this is 22 को हो जाती है। और अल्टीमेटली गांधी जी का अरेस्ट हो जाता है और इस तरीके से पॉलिटिकल वैक्यूम एक वापस से छा जाता है। अब यहाँ पर अगर बात किया जाए कि what is the result of NCM, तो एक सिंगल वर्ड में बोला जा सकता है नथिंग। अगर ग्राउंड पे रिजल्ट देखेंगे तो कुछ भी हमें नहीं मिलता है, क्योंकि ना तो हमें इंडिपेंडेंस मिली है, ना तो हमें जो गांधी जी ने अपने वादे किए हुए हैं एक साल में हम लोग इंडिपेंडेंट हो जाएंगे, ना तो वो मिला है, ना तो डोमिनियन स्टेटस मिला है, ना तो होम रूल मिला है। मतलब it is one square, जहाँ पर हम लोग थे वहीं पर हम लोग अभी भी थे। लेकिन यहाँ से एक चीज़ हो गई थी, लोगों को अब सत्याग्रह का मतलब पता चल गया था कि सत्याग्रह कितनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग चीज़ है। साथ ही साथ में हिंदू मुस्लिम यूनिटी भी हो गई थी, साथ ही साथ में जो एकता चाहिए थी, जो यूनिटी चाहिए थी, वो अब लोगों को समझ में आ गया था। और इसी कारण से लोग अब इनकी असेंबलीज़ में घुस करके, इनके जो लेजिस्लेटिव असेंबलीज़ हैं वहाँ पर जा कर के फिर सत्याग्रह करना चाहते थे।
और असेंबलीज में जाने का मतलब है कि इलेक्शन को कंटेस्ट करना ही एकमात्र रास्ता था, there is no alternative. तो लीडर्स ने सोचा कि we need to change our strategy. तो 1923 में फिर अल्टीमेटली प्रोविंशियल Elections होते हैं, विधान विधान परिषद के Elections होते हैं और इसमें एक लोग, एक तरफ लोग रहते हैं जो कहते हैं कि हमें पार्टिसिपेट करना चाहिए, वहीं दूसरी ओर रहते हैं लोग जो कहते हैं नहीं हमें पार्टिसिपेट नहीं करना चाहिए। जो पार्टिसिपेशन वाले लोग हैं वो रहते हैं मोतीलाल नेहरू, चितरंजन दास, विट्ठल भाई पटेल, एनी बेसेंट, ये लोग जो है वो पार्टिसिपेट करने वाले थे। वहीं दूसरी ओर राजेंद्र प्रसाद हो गए, सी राजगोपालाचारी हो गए, वल्लभ भाई पटेल हो गए, डॉक्टर अंसारी हो गए, श्रीनिवास किचलू हो गए, ये लोग वो लोग हैं जो पार्टिसिपेट नहीं करने के मूड में थे। कांग्रेस की फिर मीटिंग्स होती हैं, खैर थोड़ी सी मीटिंग यहाँ पर ज़्यादा लिखी गई है, लेकिन अल्टीमेटली जो होती है कुछ यहाँ पर स्पेशल सेशंस वगैरह भी हैं जिनको आपको ध्यान रखना चाहिए। 1921 में अगर बात किया जाए तो सी आर दास ने, जो कि इम्प्रिजन्ड हो गए थे, इस समय जेल में चले गए थे, और इनके बदले में हाकिम अजमल खान ने चेयरमैनशिप की थी। एक्चुअल में नाम सी आर दास का ही था, बट एक तरीके से प्रॉक्सी के रूप में हाकिम अजमल खान जो है वो चेयरमैनशिप कर रहे थे। 1922 में फिर गया का सेशन होता है जहां पर चितरंजन दास खुद आ जाते हैं और यहाँ पर उन्होंने कहा था कि Congress should participate in the provincial election, और इस तरीके से कांग्रेस ने पार्टिसिपेट कर लिया था। कांग्रेस ने अपनी मिस्टेक को अल्टीमेटली जो होता है वो माना था। Congress realise its mistake, mistake for voting against provincial election, और इस तरीके से 23 के स्पेशल सेशन में जो कि दिल्ली में हुआ था, यहाँ पर मौलाना आज़ाद ने चेयरमैनशिप की थी और इन्होंने कहा कि अलग-अलग होने की ज़रूरत नहीं है, हम लोग प्रोविंशियल इलेक्शन में कंटेस्ट करने जा रहे हैं। और इस तरीके से कांग्रेस ने जो सी आर दास और मोतीलाल नेहरू की पार्टी बनाई गई थी, यानी कि ऑल इंडिया खिलाफत लिबरल कांग्रेस जो बनाई गई थी, वो Swaraj Party के नाम पर जो होता है अब कांग्रेस का सपोर्ट यहाँ पर मिल गया था। Swaraj Party के अगर बारे में बात किया जाए तो इसके प्रेसिडेंट थे चितरंजन दास और इसके सेक्रेटरी बनाए गए थे मोतीलाल नेहरू। ऑब्जेक्टिव क्या था? वही ऑब्जेक्टिव था जो बाकी कांग्रेस के मेंबर्स का था, डिमांड फॉर स्वराज। इसके अलावा get the council and let NCM get success in the council. तो जो असहयोग हम लोग अभी ग्राउंड पे दिखा रहे थे वो अब हम लोग काउंसिल्स में दिखाएंगे। Criticism of British policies in council, तो हम लोग क्या करेंगे कि ब्रिटिश की जो पॉलिसीज है उनको काउंसिल में जा करके उनको वहाँ पर क्रिटिसाइज़ करेंगे। ग्राउंड पे क्रिटिसाइज़ करके क्या फ़ायदा, कुछ भी ऑन रिकॉर्ड नहीं आ रहा है, लेकिन अगर असेंबली में जा करके हम लोग, अम, क्रिटिसाइज़ करेंगे तो ये फिर अल्टीमेटली यहाँ पर, अम, ग्र-, this, um, record में आएगा, तो इससे हमें फ़ायदा हो सकता है। अल्टीमेटली इलेक्शन होती है नवंबर 1923 के लिए और दो Elections होते हैं, सेंट्रल असेंबली की इलेक्शन होती है और प्रोविंशियल की इलेक्शन होती है। जो सेंट्रल असेंबली की इलेक्शन होती है यहाँ पर Swaraj Party ने 42 सीट जीती थी आउट ऑफ 101, जो कि अपने आप में एक बहुत ही अच्छा अचीवमेंट है। तो 101 में से 42 सीट इन लोगों ने जीत लिया था। यहाँ पर प्रोविंशियल Elections में अगर बात किया जाए तो वन सेकेंड, यहाँ पर थोड़ा सा ये यहीं पर लिख दिया गया है। सो प्रोविंशियल Elections में क्या है कि यहाँ पर मेजॉरिटी इन बंगाल आ गई थी। इसके अलावा बॉम्बे में भी इन्होंने काफ़ी अच्छा, अ, मतलब, अ, प्रदर्शन किया था, काफ़ी अच्छा इन्होंने जो है मेजॉरिटी लेकर के आए थे और सेंट्रल स्टेट में भी इन लोग लेकर के आए थे। लेकिन इनका मद्रास और पंजाब ये दोनों जो है वो छूट गया था। रीज़न क्या था? Communal division. अब देखिए पंजाब में क्या थी कि यूनियनिस्ट पार्टी यहाँ पर बन गई थी और ये यूनियनिस्ट पार्टी अपने आप में बहुत ही ज़्यादा जो है वो नेम फेम था, यहाँ पर, अम, काफ़ी अच्छा इन्होंने काम किया हुआ था। तो इस तरीके से ये लोग जो है, अ, मद्रास और पंजाब तो हार गए थे, लेकिन बाकी एरियाज़ में कांग्रेस की अच्छी मेजॉरिटी आ गई थी। और इस तरीके से सी आर दास जो हमारे चितरंजन दास हैं ये मेयर बना दिए गए थे कैलकाटा के, विट्ठल भाई पटेल ये मेयर बना दिए गए थे अहमदाबाद के, राजेंद्र प्रसाद मेयर बना दिए गए थे पटना के और जवाहरलाल नेहरू इलाहाबाद से ये मेयर बना दिए गए थे। गांधी जी जो है फिर जेल से भी वापस आ गए थे तब तक, क्योंकि 1924 की कहानी है, जिस समय ये लोग जो है रिप्रेजेंटेशन कर रहे हैं उस समय गांधी जी फिर वापस जेल से आ गए हैं। और इस तरीके से गांधी और दास के बीच में, चितरंजन दास के बीच में पैक्ट होता है स्वराज को लेकर के, और गांधी जी फिर सपोर्ट करना शुरू कर देते हैं स्वराज को कि हाँ ठीक है, तुम लोग सही कर रहे हो, कोई गलत काम नहीं किए हो, बढ़िया काम किए हो। स्वराज ने फिर अल्टीमेटली अंदर पार्टी अंदर जा करके, असेंबली में जा करके वहाँ पर जितने भी बिल्स थे या जितने भी बजट पास किए गए थे उन सबको क्रिटिसाइज़ किया था असेंबली में, लाइन से सबको क्रिटिसाइज़ करना शुरू किया था, सबको रिजेक्ट करना शुरू कर दिया था। और यही तो इनफैक्ट काम भी था स्वराजिस्ट का। तो governor general took its power, all the power, मतलब हर समय गवर्नर जनरल जो होता है वो अपनी वीटो पावर यूज़ कर रहा है कि हाँ ठीक है, पास नहीं किया है कोई बात नहीं, हटाओ हम पास करेंगे, पास नहीं किया है चलो हटाओ हम पास करेंगे। तो मतलब हर समय एक ही चीज़ जब चलेगी कि यार इधर से लोग पास नहीं कर रहे हैं, गवर्नर जनरल वीटो पावर कर रहा है, तो एक समय के बाद आदमी हार जाता है और ये कहता है कि अच्छा ठीक है बताओ तुमको क्या दिक्कत है। तो यही केस ब्रिटिश के साथ भी हुआ, ब्रिटिश ने गिव अप कर दिया और फाइनल सोल्यूशन के बारे में बात किया कि बताओ भाई तुमको क्या दिक्कत है और क्या करोगे तुम। तो जो स्वराजिस्ट थे उन्होंने डिमांड किया कि हमारी कुछ कंडीशंस हैं, उस कंडीशन के लिए सबसे पहली जो रिक्वायरमेंट है वो है राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस करिए। अब ये राउंड टेबल का मतलब क्या है ध्यान से समझिएगा। एक्चुअल में क्या होता है कि जब भी कोई कॉन्फ्रेंस होती थी अभी तक वो इस तरीके के टेबल पर हुआ करती थी, जहां पर जो हेड था वो एक साइड में बैठता था, बाकी जो हेड नहीं है मतलब कि जो रिप्रेजेंटेटिव है वो इधर उधर बैठ जाता था। तो इससे लगता था कि हाँ जो ब्रिटिश हैं वो अपने आप में हेड है, सुपीरियर है। लेकिन अगर राउंड टेबल यूज़ किया जाएगा तो यहाँ पर कोई कहीं पर भी बैठेगा, कोई भी हेड नहीं रहेगा। तो बेसिकली इक्वलिटी के लिए ये राउंड टेबल की शुरुआत की गई थी। और इनफैक्ट इन्होंने कहा कि हमारी रिक्वायरमेंट सुनने के लिए, हमारी डिमांड सुनने के लिए पहली रिक्वायरमेंट है ये कि आप राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस करिए। तो राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस के लिए ब्रिटिशर्स मान गए, फिर ठीक है कोई दिक्कत नहीं है। इसके अलावा इन्होंने कहा कि जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 आप लोगों ने बना रखा है उसकी रिव्यू कराइए। रिव्यू कराने के लिए उस समय मुडिमन कमेटी एक बनाई गई थी और ये कहा गया कि चलो ठीक है बाद में हम लोग, अ, 10 साल बाद जो है Simon Commission बना देंगे।
तो 10 साल बाद यानी कि 1919 का केस है तो 1929 में ये बनाना था, लेकिन 1929 से पहले एक्चुअल में यहाँ Elections था, तो इस वजह से क्या, कहाँ पे, ब्रिटेन में, इस वजह से क्या है कि ये कमीशन पहले ही बना दिया गया था 1927 में। तो 1929 नहीं 1927 में ये कमीशन बना दिया गया था। British made president of central legislative council किसको बना दिया गया था? विट्ठल भाई पटेल को बना दिया गया था। और इस तरीके से पहले इंडियन एग्जीक्यूटिव काउंसिल के या फिर कह लीजिए स्पीकर बनाए गए थे। तो सबसे पहले जो है ये विट्ठल भाई पटेल जो है स्पीकर बनाए गए थे। 1925 की कहानी है, 1925 में ये बनाए गए थे पहली बार। और इस तरीके से जो इंडियंस थे उनको पहली बार मेंबर ऑफ पार्लियामेंट यानी कि मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव असेंबली का बनने का मौका मिला, स्पीकर बनने का मौका मिल रहा है, गवर्नमेंट के साथ में डिस्कशन करने का मौका मिल रहा है, क्रिटिसाइज़ करने का मौका मिल रहा है। तो ये सारा कुछ हुआ था जब स्वराजिस्ट पार्टी चुन करके असेंबली में गई थी। इसके अलावा एक स्क्रीनिंग कमेटी भी बनाई गई थी। इस स्क्रीनिंग कमेटी का दूसरा नाम है इंडियन सैंडहर्स्ट कमेटी। ये कमेटी बेसिकली बनाई गई थी इंडियनाइजेशन ऑफ आर्मी के लिए कि हाँ ठीक है, आर्मी में इंडियन पीपल को ज़्यादा हम लोग इंक्लूड करेंगे। यहाँ पर मेंबर के रूप में जवाहरलाल नेहरू भी थे और साथ में जिन्ना भी थे, तो दोनों लोग ही बेसिकली स्क्रीनिंग कमेटी के मेंबर बने थे। ये सारी कुछ चीज़ें काफ़ी अच्छी चल रही थी, सब बढ़िया चल रहा था, लेकिन फिर से 1925 में जो चितरंजन दास है उनकी डेथ हो जाती है और उनकी डेथ के कारण से जो Swaraj Party है ये पूरी पार्टी सी आर दास पर ही टिकी हुई थी। तो जैसे ही ये जो पिलर है वो गिरता है, Swaraj Party भी लड़खड़ा करके गिर जाती है और इस तरीके से इस पार्टी का भी एंड हो जाता है और इस तरीके के मूवमेंट का भी एंड हो जाता है। तो जहां सत्याग्रह, नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट चौरी चौरा में वॉयलेंस के कारण ख़त्म हुई थी, वहीं दूसरी ओर सत्याग्रह पार्लियामेंट में जो सी आर दास ने और मोतीलाल नेहरू ने स्टार्ट की थी वो सी आर दास के डेथ के बाद में ख़त्म हो जाती है। तो ये चीज़ है जो Swaraj Party से रिलेटेड थी जिसको आपको पढ़ना था। इसके बाद हम लोगों को जो डिस्कशन करना है आज के टॉपिक में वो है Simon Commission के बारे में, Nehru Report के बारे में, लाहौर सेशन के बारे में और सीडीएम के बारे में। और अगर टाइम रहेगा तो बोस के बारे में भी बात करेंगे, ठीक है, सुभाष चंद्र बोस के बारे में भी बात करेंगे। सबसे पहले हम लोग जरा डिस्कशन कर लेते हैं Simon Commission के बारे में। तो this is Simon Commission. अभी हम लोगों ने देखा कि 1919 के एक्ट के रिव्यू के लिए जो स्वराजिस्ट थे उन्होंने डिमांड किया था कि हमें रिव्यू कराना है। रिव्यू कराने के लिए कमेटी बनाई गई थी जिसका नाम था Muddiman committee. So this is Muddiman committee. और वहीं दूसरी ओर Simon Commission बनाया गया था 1927 में। तो ये कमेटी बना दी गई थी। इस कमेटी में अगर बात किया जाए कि कौन-कौन से मेंबर्स थे तो मेंबर का नाम भी आप लोग ध्यान रखिएगा, हो सकता है एग्जामिनेशन में पूछा जाए। तो इनके एक मेंबर थे बॉदम, this is बॉदम। इसके अलावा स्ट्रेच कोना, स्ट्रेच कोना, ठीक है, फैक्स, फिर गार्डगॉन, ठीक है, फिर एटली, ये एटली वही है जो आगे जाकर के इलेक्शन कंटेस्ट करेंगे। इसके अलावा Vernon Hartshorne, Vernon Hartshorne, this is Hartshorne, ठीक है। इसके अलावा साइमन, ये मेंबर्स थे जो बेसिकली Simon Commission के मेंबर थे। नाम से पढ़ के आपको लग रहा होगा कि सारे के सारे ही जो है वो ब्रिटिश मेंबर ही हैं और बिल्कुल सही लग रहा है आप लोगों को। अच्छा, याद कैसे करें इसको? याद करने के लिए देखिए कई सारे आप ट्रिक वगैरह बना सकते हैं, तो जो कि आप जो जैसा भी आपको ट्रिक यूजुअल लगे वैसा ही आप जो है बना सकते हैं। चलिए खैर, सो यहाँ पर चूंकि सारे ही मेंबर, चूंकि यहाँ पर Swaraj Party जो है वो चुन करके जा चुकी थी, तो इस वजह से एक होप था कि स्वराज के जो मेंबर्स थे उनको भी इंक्लूड किया जाना चाहिए। जैसे कि अभी हम लोगों ने देखा था कि सैम हर्स्ट कमेटी थी, स्क्रीनिंग कमेटी थी, वहाँ पर इंडियंस को इंक्लूड किया गया था। तो जब Simon Commission बनाया जा रहा है 1929 का, यहाँ पर रिव्यू किया जा रहा है, तो यहाँ पर भी तो स्वराज के मेंबर को इंक्लूड किया जाना चाहिए। तो यहाँ पर स्वराज के मेंबर को इंक्लूड नहीं किया गया था। पूरी तरीके से जो होता है यहाँ पर केवल और केवल ब्रिटिश पीपल ही आ गए थे और इस वजह से कांग्रेस ने बायकॉट करने का निर्णय लिया। तो कांग्रेस ने यह कहा कि we will boycott this Simon Commission, हम लोग बायकॉट करेंगे Simon Commission का। और इसमें सपोर्ट, अच्छा एक तरफ कुछ लोग थे जो Simon Commission का सपोर्ट भी कर रहे थे। अब सपोर्ट कौन करेगा? देखिए सपोर्ट वो लोग करेंगे जो लॉ वाले लोग हैं, लॉयर वाले लोग हैं, जिनको इस कॉन्स्टिट्यूशनल एक्ट का रिव्यू कराना ही कराना है। जैसे कि हमारे अंबेडकर साहब थे, तो अंबेडकर साहब को रिव्यू कराना था, इस वजह से जो है इन्होंने सपोर्ट किया था। इसी तरीके से मुस्लिम लीग ने भी सपोर्ट किया था, मद्रास जस्टिस पार्टी ने भी सपोर्ट किया था, मद्रास जस्टिस पार्टी, ठीक है। इनफैक्ट मद्रास से कांग्रेस हारी भी थी, तो इस वजह से भी आप समझ सकते हैं कि यहाँ पर रिव्यू कराना ही कराना था। पंजाब से भी कांग्रेस हारी थी, तो पंजाब की यूनियनिस्ट पार्टी ने भी सपोर्ट किया था, पंजाब यूनियनिस्ट पार्टी, ठीक है। इसके अलावा कुछ जमींदार लोग थे, उन लोगों ने भी इसे सपोर्ट किया था। तो ये ध्यान रखिएगा कौन-कौन लोगों ने सपोर्ट किया हुआ, Ambedkar, Muslim League, Madras Justice Party, Punjab Unionist Party और जमींदार, इन लोगों ने <clears throat> सपोर्ट किया हुआ है। Simon Commission का जो बायकॉट हो रहा है, उस बायकॉट को करने के लिए लखनऊ से कौन-कौन लोग थे? तो लखनऊ से हमारे जो पहले सीएम थे उनका नाम गोविंद बल्लभ पंत हो गए। इसके अलावा, इसके अलावा जवाहरलाल नेहरू थे जो कि बेसिकली लखनऊ से, अम, क्रिटिसाइज़ कर रहे थे, बायकॉट कर रहे थे। पंजाब से कौन कर रहा था? पंजाब से हमारे लाला साहब जो थे ये बायकॉट कर रहे थे यहाँ पर। अल्टीमेटली Simon Commission का बहिष्कार किया जाता है। Simon Commission को कई जगहों पर ब्लैक फ्लैग्स, काले झंडे वगैरह दिखाए जाते हैं, लेकिन अल्टीमेटली क्या होता है, Simon Commission जो होता है वो अपनी रिकमेंडेशन देता है। अच्छा, एक चीज़ ध्यान रखिएगा, Simon Commission दो बार इंडिया आया था, ठीक है, टू टाइम्स इंडिया आया था, एक बार आया था और फिर चला गया था, फिर दूसरी बार आकर के रिव्यू किया गया है। तो ये भी ध्यान रखिएगा, मे बी आप लोगों से जो होता है एक छोटे से इस फैक्ट को लेकर के क्वेश्चन पूछा जा सके। तो इनकी रिकमेंडेशन क्या क्या आई थी, इनकी रिकमेंडेशन भी जरा फटाफट पढ़ लेते हैं। तो देखिए, रिकमेंडेशन इन्होंने दिया था, सबसे पहली रिकमेंडेशन आई थी कि जो डायआर्की है उसको ख़त्म करिए, एंड डायआर्की, डायआर्की को एंड करिए और एक रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट को इस्टेब्लिशमेंट करिए। तो establish responsible government, responsible government, clear. दूसरी चीज़ ये कहा गई कि यूनियन लेवल पे जितने भी इंडियन वगैरह हैं उनका पार्टिसिपेशन नहीं करना है, तो यूनियन पे इंडियन पार्टिसिपेशन नहीं होना चाहिए। तीसरी चीज़ जो इन्होंने कही थी कि फेडरल कॉन्स्टिट्यूशन हमें बनाना होगा, तो फेडरल कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में इन्होंने वकालत की थी, फेडरल कॉन्स्टिट्यूशन इन्होंने रिकमेंड किया। फिर इन्होंने कहा कि देखो ऐसा है कि बर्मा भी इंडिया के साथ में मिल करके बहुत ज़्यादा जो है इंडिपेंडेंस इंडिपेंडेंस चला रहा है, सेपरेट बर्मा, बर्मा को अलग करो, सेपरेट बर्मा फ्रॉम इंडिया, और इस तरीके से बर्मा को बाद में आगे जा करके जो है वो अलग कर दिया जाएगा। ठीक है, डिमांड इसीलिए हो रही थी क्योंकि बर्मा को डिमांड बहुत ज़्यादा हो रही है इंडिपेंडेंस की, दोनों मिल करके काम कर रहे थे, तो ये काम किया गया था। तो इस तरीके से इन्होंने अपनी रिकमेंडेशंस दी थी। इस रिकमेंडेशन के बाद ऑब्वियस सी बात है कि कोई भी सपोर्ट नहीं आएगा। अब यहाँ पर देखिए, अगर जस्टिस, अगर हम लोग बात करें स्वराज की, स्वराजियों की क्या डिमांड थी, स्वराजिस्ट की डिमांड थी पहली चीज़ कि राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस किया जाना चाहिए, जिस पर अभी कोई सहमति नहीं बनी है। दूसरा चीज़ होना चाहिए कि 1919 वाला जो एक्ट है उसकी रिव्यू कराई जानी चाहिए। तो रिव्यू कराए जाने के लिए ऑब्वियस सी बात है कि यहाँ पर लोग जो है वो सपोर्ट, मतलब Simon Commission को बुलाया गया, Simon Commission का सपोर्ट नहीं मिला, सपोर्ट नहीं मिला तो ब्रिटिश क्या कहेंगे, क्या कहेंगे बताइए? ब्रिटिश यही ना कहेंगे कि ऐसा है कि तुम ही लोग अपना कॉन्स्टिट्यूशन बना के दिखाओ, तुम लोग जो है तुमको कोई समझ में नहीं आ रहा है, कुछ नहीं, जो कोई भी रिकमेंडेशन दे रहे हैं सब आलतू फालतू लग रही है, तुम ही लोग बना करके दिखाओ आखिर में कौन सा रिकमेंडेशन है। और इस चैलेंज को एक्सेप्ट किया गया कि हम कॉन्स्टिट्यूशन बना के दिखाएंगे। लेकिन यहाँ पर ब्रिटिश की एक ही डिमांड थी, ब्रिटिश की डिमांड ये थी कि आप ऐसा कॉन्स्टिट्यूशन बनाएंगे जो सबको, सबको मतलब, अ, सब लोग जो है उसको एक्सेप्ट करेंगे, सभी लोग एक्सेप्ट करेंगे। सभी लोग का मतलब है मुस्लिम लीग भी एक्सेप्ट करे और जिन्ना भी एक्सेप्ट करें, अंबेडकर भी एक्सेप्ट करें, मद्रास पार्टी भी एक्सेप्ट करे और पंजाब भी एक्सेप्ट करे, मतलब सब लोग इसे एक्सेप्ट करें, ऐसा आपको कॉन्स्टिट्यूशन बनाना है। और इस चीज़ को, इस चीज़ को एक्सेप्ट कर लिया गया था हमारे कांग्रेस के द्वारा, और मोतीलाल नेहरू ने अपनी रिपोर्ट बनाई थी in the name of Nehru report. अब इस रिपोर्ट में ऐसा नहीं है कि केवल मोतीलाल नेहरू ही थे अकेले और उन्होंने ही बनाई थी, यहाँ पर कई लोग थे इनके साथ में, इनके सपोर्ट में जो इस रिपोर्ट को बनाए थे।
और ये रिपोर्ट आई थी 1928 में, एक साल बाद। यहाँ पर मेंबर्स कौन-कौन से थे जरा देख लेते हैं। यहाँ पर थे तेज बहादुर सप्रू, तेज बहादुर सप्रू थे। मोतीलाल नेहरू तो खैर होंगे, होंगे ही होंगे, इसमें कोई दिक्कत ही नहीं है। तो मोतीलाल नेहरू भी हो गए, तेज बहादुर सप्रू हो गए। इसके अलावा सुभाष चंद्र बोस थे, इसके अलावा मंगल सिंह थे, तो this is Mangal Singh, ठीक है। सबका नाम याद रखने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन एक आइडिया होना आपको ज़रूरी है। अली ईमान थे, अली इनाम थे, सॉरी अली इनाम। इसके अलावा सी आर प्रधान थे, so this is C R Pradhan, ये थे। फिर आपके सुखदेव थे, ठीक है, सुखदेव। फिर आपके एक शोएब कुरैशी थे, तो शोएब कुरैशी थे, तो ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट लोग हैं बेसिकली। यहाँ पर नाम आप लोगों को कुछ कुछ दिखाना था कि कौन-कौन से इंपॉर्टेंट लोग हैं जो बेसिकली इस मीटिंग में जो है वो हिस्सा ले रहे हैं। और अल्टीमेटली इन लोगों ने अपनी रिकमेंडेशंस दी थी। रिकमेंडेशन के तौर पर क्या-क्या दिया, रिकमेंडेशंस क्या-क्या दिए थे। सबसे पहली रिकमेंडेशन इन्होंने दिया डोमिनियन स्टेटस, तो this is dominion status के लिए डिमांड किया गया था। हालांकि बाद में इन्हीं को, अम, देखेंगे क्या किया गया है, ठीक है। पहले चीज़ हो गई डोमिनियन स्टेटस। दूसरा बोला गया कि फेडरेशन हमें लेकर के आनी है, federation with by cameral legislature, तो बाई कैमरल लेजिस्लेचर होना चाहिए, बाई कैमरल, ठीक है, बाई कैमरल लेजिस्लेचर। चलिए खैर इतना समझ जाएंगे आप लोग। तीसरी चीज़, गवर्नर जनरल जो होगा या वायसराय जो होगा, गवर्नर जनरल जो होगा, ये एक कॉन्स्टिट्यूशनल हेड के तरीके से सिर्फ काम करेगा, इसके पास वीटो पावर वावर कुछ नहीं रहेगी। तो कॉन्स्टिट्यूशनल हेड के तरीके से सिर्फ काम करेगा और मिनिस्टर्स को रिस्पॉन्सिबल रहेगा, मतलब यहाँ पर कोई काम अपने से नहीं करने वाला है। इसके अलावा जो कम्युनल इलेक्टोरेट है, कम्युनल इलेक्टोरेट है, इसको रिजेक्ट कर दिया गया। इसको कहा गया कि इस तरीके से हमें नहीं करना चाहिए, लेकिन रिजर्वेशन मतलब कि हमें इलेक्टोरेट तो देना ही है, लेकिन जो इलेक्टोरेट हम लोग देंगे वो माइनॉरिटी बेसिस पर देंगे, तो माइनॉरिटी बेसिस पर हमें दिया जाना चाहिए। आज भी देखिए माइनॉरिटी बेसिस पर ही दिया जाता है, तो माइनॉरिटी बेसिस पर हमें कम, अ, इलेक्टोरेट देना चाहिए, न कि हिंदू मुस्लिम या फिर आपकी सिख एंग्लो इंडियन, इस तरीके से नहीं देनी है। पांचवी इन्होंने रिकमेंडेशन दी कि सिटीजनशिप को पहले आप डिफाइन करिए, सिटीजनशिप को डिफाइन करिए, प्लस साथ ही साथ में इन्होंने फंडामेंटल राइट के बारे में बताया था। तो कभी-कभी पूछा जाता है कि फंडामेंटल राइट सबसे पहले किस, किसने बताया था, तो फंडामेंटल राइट सबसे पहले की बातें की गई थी, रिपोर्ट में जो बातें आई थी वो आई थी इस Nehru Report में, ठीक है। तो Nehru Report में आगे आ जाएगा। फिर इसके अलावा इन्होंने कहा कि जो आप लोग यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज करके रखे हैं जिसकी लिमिट 2% है, इसको 2% से बढ़ा करके 11% तक करना है। मतलब कि वोट डालने का अधिकार अब 11% लोगों को दिया जाना चाहिए। एक्चुअल में क्या था कि वोट देने का अधिकार केवल और केवल 2% ऑफ द पीपल को ही था, जिसमें से हाईएस्ट क्लास ही केवल आती थी। मतलब कि जितनी भी पॉपुलेशन है उसका 2% लोग जा करके वोट कर सकते थे और वो ऑब्वियसली बड़े लोग ही जा करके करेंगे। तो इसको बढ़ा करके 11% करने की बात की गई कि ताकि और रिप्रेजेंटेशन तो मिले लोगों का। सभी लोग 100% तो नहीं जा करके कर रहे हैं, लेकिन कम से कम 11% तो जा करके करेंगे, तो इससे फ़ायदा ही होगा, कहीं ना कहीं जो है आवाज़ तो निकल के आएगी ही आएगी। क्योंकि जितने हाई क्लास प्रीस्टली क्लास थे वो तो ब्रिटिशर के फेवर में चले जाते थे और इस कारण से होता है दिक्कतें हो जाती थी। इसके अलावा सेवेंथ रिकमेंडेशन और लास्ट रिकमेंडेशन ये कही गई थी कि जितने भी प्रोविंसेस हैं उनका रीऑर्गेनाइजेशन करना चाहिए। प्रोविंसेस का रीऑर्गेनाइजेशन किसके बेसिस पर? लैंग्वेज के बेसिस पर। लैंग्वेज के बेसिस पर जो है इनका रीऑर्गेनाइजेशन करना चाहिए। और ये कहा गया कि जो सिंध का इलाका है और जो कर्नाटक का इलाका है इसे अलग-अलग कर दिया जाना चाहिए, सेपरेट प्रोविंस जो है वो डिक्लेयर कर देना चाहिए, इसे पंजाब में अलग से नहीं रखना चाहिए, ठीक है। तो ये कुछ रिकमेंडेशंस थी Nehru Report की। अब देखिए इस Nehru Report में इन्हीं के लोग जो होता है और बाहर के लोग भी जो है क्रिटिसाइज कर देंगे। अब देखिए शर्त क्या थी? शर्त ये थी कि कॉन्स्टिट्यूशनली ये, ये कॉन्स्टिट्यूशन सबको एक्सेप्ट होना चाहिए था, लेकिन अभी क्या होगा, कांग्रेस के मेंबर खुद ही कहेंगे कि यार ये काम नहीं चलेगा, ये मज़ा नहीं आया। अब जैसे कि यहाँ पर इन्होंने कहा डोमिनियन स्टेटस, कांग्रेस के लोगों ने बोला कि डोमिनियन स्टेटस हम लोग कब तक सहेंगे, तो हमें अब डोमिनियन स्टेटस नहीं चाहिए, हमें अब कंप्लीट इंडिपेंडेंस चाहिए। तो कंप्लीट इंडिपेंडेंस के नाम पर यहाँ पर कांग्रेस वालों ने खुद ही इनका विरोध कर दिया कि यार ये गड़बड़ हो गया है, बढ़िया रिपोर्ट नहीं बनाए हो। इसी तरीके से हमारे जिन्ना जी थे, उन्होंने कहा ये कम्युनल इलेक्टोरेट की जगह तुम माइनॉरिटी ये सब क्या कर रहे हो। तो यहाँ पर जिन्ना भी जो है यानी मुस्लिम लीग भी जो है वो क्रिटिसाइज़ कर दिया। मुन, अ, जिन, अ, मुस्लिम लीग ने भी कहा कि नॉट एक्सेप्टेड, ये एक्सेप्टेड नहीं होगा। और इस तरीके से यहाँ पर क्या हुआ कि जो इशू है वो, अ, मोतीलाल नेहरू, ये जो रिपोर्ट थी ये बेसिकली फेल हो गई थी, फेल हो गई थी। लेकिन इसके फेल होने पर क्या हुआ कि हमारे जिन्ना जी वो भी कहेंगे ना, हम भी तो लॉयर हैं, हम भी तो बनाएंगे। इन्होंने कहा कि जिन्ना ने कहा कि यार ऐसा है तुम छोड़ो, हम बना के दिखाएंगे। तो Jinnah left Congress, Jinnah left Congress, और यहाँ इन्होंने अपना अलग से 14 पॉइंट एजेंडा बताया था, 14 पॉइंट एजेंडा। हालांकि इनका जो एजेंडा था वो प्योरली, प्योरली मुस्लिम ओरिएंटेड था, तो सीधी सी बात है इनका भी एक्सेप्ट तो नहीं किया जाएगा, तो ये भी रिजेक्ट ही था। लेकिन इन्होंने भी अपने जो मंशा थी, अपनी जो थॉट्स थे उसको दिखा दिया था कि हम मुस्लिम ओरिएंटेड ही हैं और I will do only for the Muslim community.
तो ये चीज़ हो गई थी। अगेंस्ट the Nehru report इन्होंने भी अपने 14 पॉइंट जो है वो एजेंडा बताया था। तो इस तरीके से जो है ये कंप्लीट इंडिपेंडेंस वाली बात थी। लेकिन ये कंप्लीट इंडिपेंडेंस जो कांग्रेस की यहाँ पर डिमांड थी ये पहली बार निकल के आई थी, और जो पहली बार निकल के आई थी ये यंग जो यंग जो क्रांतिकारी लोग थे उन लोगों ने निकाल के लाया था। जैसे कि हमारे जवाहरलाल नेहरू हो गए या फिर हमारे सुभाष चंद्र बोस हो गए, इन लोगों ने कहा था कि यार हमें अब कंप्लीट इंडिपेंडेंस की ओर में काम करना चाहिए। हालांकि जो कंप्लीट इंडिपेंडेंस का जो नारा है ये भगत सिंह ने पहले ही दे दिया था, लेकिन कांग्रेस अपने आप में एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो इसके अलावा सत्यमूर्ति एक थे, इन्होंने भी जो होता है इस कंप्लीट इंडिपेंडेंस की जो है बातें की थी। और अल्टीमेटली इन तीनों लोगों ने मिल करके एक ऑल इंडिया इंडिपेंडेंस लीग बना लिया, all India independence league, independence league ये बना लिया था, और ये जो है इंडिपेंडेंस के लिए काम करना शुरू कर दी। अल्टीमेटली 1929 में फिर एक लाहौर सेशन होती है और वहाँ पर जवाहरलाल नेहरू जो है वो टेक ओवर कर लेते हैं अपने पिताजी की पोजीशन, that is Motilal Nehru. बात करते हैं क्या हुआ था। गांधी जी ने अल्टीमेटली जो होता है ये कंप्लीट इंडिपेंडेंस के लिए भी, अच्छा गांधी जी ने क्या बोला ये भी देख लेते हैं। गांधी जी गांधी जी ने कहा कि यार डोमिनियन स्टेटस ठीक है जो आप बोल रहे हैं, कंप्लीट इंडिपेंडेंस ये भी ठीक है, ये भी अच्छी चीज़ है। इनफैक्ट अब हम लोग समझ भी गए हैं, इतना टाइम हो गया तो कंप्लीट इंडिपेंडेंस डिमांड तो कर ही सकते हैं। गांधी जी ने कहा कि अच्छा ठीक है चलो डोमिनियन स्टेटस एक काम करते हैं, एक साल का मौका देते हैं हम लोग ब्रिटिश को, अगर एक साल में वो हमारे डोमिनियन स्टेटस की बात को सुन लेते हैं तो ठीक है, अगर नहीं सुनते हैं तो हम लोग कंप्लीट इंडिपेंडेंस सबसे डिमांड करेंगे। मतलब एक साल का टाइम पीरियड दिया गया डोमिनियन स्टेटस से कंप्लीट इंडिपेंडेंस को डिमांड को चेंज करने के लिए। तो ये बेसिकली अल्टीमेटली चीज़ें हुई हैं। ऑब्वियस सी बात है एक साल वाला जो टाइम पीरियड था ब्रिटिशर मानेंगे नहीं, एरोगेंस है, एटीट्यूड है, क्यों मानेंगे। तो कांग्रेस की डिमांड आगे जा करके कंप्लीट इंडिपेंडेंस ही हो जाएगी और ये चीज़ आगे हम लोग देखेंगे। फिर आगे क्या होता है, आगे लाहौर सेशन आता है 1929 का। नेक्स्ट आती है this is Lahore session. Lahore session आता है 1929 का और यहाँ पर जो चेयरमैनशिप करते हैं वो आ जाते हैं, बाप बेटे का रिश्ता आ जाता है, जवाहरलाल नेहरू आ जाते हैं। और जवाहरलाल नेहरू कौन से वाले पार्टी के हैं? जवाहरलाल नेहरू जो है वो all India all India independence party के हैं और यहाँ पर इंडिपेंडेंस पार्टी, ठीक है, और यहाँ पर जवाहरलाल नेहरू ने अल्टीमेटली डिक्लेयर कर दिया कि अब हमारा जो टारगेट है वो है कंप्लीट इंडिपेंडेंस, कंप्लीट इंडिपेंडेंस। और इस तरीके से इन लोगों ने 26 जनवरी 1930 ये डेट मान लिया, क्योंकि देखिए नाइनटीन जनरली क्या होता है कि जो कांग्रेस की एनुअल समिट्स होती थी वो दिसंबर में होती थी। दिसंबर 1929, अब साल जैसे ही गुजरेगा कौन सा ईयर आ जाएगा, 1930 आ जाएगा, तो एक तरीके से एक महीने बाद ही की तो कहानी हो रही है। तो 26 जनवरी 1930 को अल्टीमेटली रावी नदी के किनारे इन लोगों ने तिरंगा झंडा फहराया और यहाँ पर राष्ट्रगान वगैरह गाया, और इस तरीके से इन लोगों ने अब इसे कंप्लीट इंडिपेंडेंस की डिमांड भी कर लिया और अब से ये लोग इसी दिन कंप्लीट इंडिपेंडेंस डे भी घोषित कर दिया। यहीं से ये लोग जो है वो आ, मतलब इस चीज़ को फेस्टिवल के तौर पे मनाना शुरू कर दिए थे। तो ये चीज़ हुई थी। इसी बीच में लॉर्ड इरविन साहब थे। लॉर्ड इरविन साहब ने इसी तरीके से एक दिवाली डिक्लेरेशन निकाला। So this is Diwali declaration निकाला। किसने? इरविन ने। इरविन ने, वायसराय थे ऑब्वियसली। इन्होंने दिवाली डिक्लेरेशन निकाला और ये कहा कि हम डोमिनियन स्टेटस इंडिया को देना चाहते हैं, डोमिनियन स्टेटस टू इंडिया। लेकिन अल्टीमेटली तब तक क्या, तब तक देर हो चुकी थी। अब डिमांड हो गई थी कंप्लीट इंडिपेंडेंस की। हम कंप्लीट इंडिपेंडेंस चाहते हैं, हम डोमिनियन स्टेटस वगैरह नहीं चाहते हैं, ये सब आप हमारे से मत बोलिएगा। तो ये चीज़ है आपकी दिवाली डिक्लेरेशन के नाम पर जो चीज़ें हुई थी। क्लियर हो गया क्या है, समझ में आ गई चीज़ें क्या हुई हैं। तो ये थी बेसिकली Simon Commission और लाहौर सेशन और इन सब के बारे में। अब हम लोग ज़रा आगे बढ़ते हैं और कंटेंट देख लेते हैं। काकोरी कंस्पिरेसी ऑलरेडी हम लोगों ने देख रखा है, लिवर रिवॉल्यूशनरी मूवमेंट में तीन चार वीडियो पहले हम लोगों ने देख रखा है। तो इन सब के बारे में वी हैव ऑलरेडी डिस्कस, तो इसको वापस से हम लोग डिस्कशन नहीं करेंगे। काकोरी को लेकर के बहुत ही डिटेल्ड में हम लोगों ने चर्चा किया हुआ है। देख रखा था हम लोगों ने कि बंगाल में क्या हुआ था, मद्रास में क्या हुआ था, पंजाब में क्या हुआ था, है ना। एच एस आर ए के बारे में भी हम लोगों ने देख रखा था, भगत सिंह के बारे में भी हम लोगों ने देख रखा था, और इन्होंने जो भी एक्टिविटीज़ वगैरह की थी उसमें भी हम लोगों ने देख रखा था कि कैसे कैसे इन लोगों ने जो होता है वो असेंबली में बॉम्ब फेंका था और फिर मर्डर अटैक वगैरह किया था। तो सब कुछ इन लोगों ने हम लोगों ने देख रखा है क्या क्या किया गया है। बाकी अगर बात किया जाए Simon Commission के बारे में, तो Simon Commission अभी हम लोगों ने डिस्कशन किया। It is the formation of Simon Commission. एक क्वेश्चन यहाँ पर आता है कि क्यों Simon Commission was suppose to form in 1931, sorry nineteen, this is 1929 होगा, ठीक है। Then how come it formed in 1927 और 1928। तो इस क्वेश्चन को भी हम लोग आंसर कर चुके हैं, इसके बारे में भी वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड। तो इनको आप लोग एक बार गो थ्रू कर लीजिएगा, इसमें कुछ खास है नहीं, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं अब हम लोग ज़रा। फिर आ गई थी Nehru Report. Nehru Report भी हम लोगों ने डिस्कशन कर ही लिया है, यहाँ पर क्या क्या चीज़ें कही गई हैं, और Nehru Report के ही बेसिस पर यहाँ रिकमेंडेशंस दी गई हैं, सेवन रिकमेंडेशंस हैं। इस रिकमेंडेशन के बाद as part of the response सब लोगों ने अपनी अपनी बातें कही थी और जिन्ना ने अपने 14 पॉइंट एजेंडा को फिर बताया था। हालांकि 14 पॉइंट इंपॉर्टेंट है नहीं, लेकिन चलिए एक बार गो थ्रू कर ही लेते हैं कौन कौन से 14 पॉइंट है। जैसे कि federal constitution with residuary power with the provinces. खैर ये तो सही बात है, सबने इनफैक्ट माना भी था। और नाइनटीन थर्टी, नाइनटीन, जो थर्टी फाइव वाला एक्ट आया था उसमें ये चीज़ मान भी ली गई थी। प्रोविंशियल ऑटोनॉमी के बारे में बातें कही गई थी। No constitutional amendment without agreement of the states, ये अच्छी बातें कही गई थी, बढ़िया बातें कही थी इन्होंने। फिर all legislature and the elected bodies to have adequate Muslim representation without reducing Muslim majority in the province to minority और इक्वलिटी। अब यहाँ से इनका जो मुस्लिम प्यार है वो दिखना शुरू हो जाएगा। उन्होंने कहा कि मुस्लिम रिप्रेजेंटेशन जो है वो हमेशा दिखना चाहिए, हर एक इलाके में दिखना चाहिए जो भी मेजॉरिटी वाली है। इसके अलावा adequate Muslim representation of Muslims in the service and self governing body में भी दिखना चाहिए। बाकी वन थर्ड रिप्रेजेंटेशन होना चाहिए सेंट्रल लेजिस्लेचर में, वन थर्ड होना चाहिए स्टेट कैबिनेट्स में, सेपरेट इलेक्टोरेट्स होनी चाहिए। कोई भी बिल जो होता है जब तक तीन बटा चार माइनॉरिटी कम्युनिटी के द्वारा पास ना हो जाए, मतलब मुसलमानों के द्वारा पास ना हो जाए, तब तक पास नहीं माना जाना चाहिए। Any reorganisation of territory not to affect the Muslim majority in Bengal, Punjab and North West frontier. तो कोई भी आप रीऑर्गेनाइजेशन कर रहे हैं प्रोविंशियल, जैसे क्या है कि कांग्रेस ने बोला था, मतलब कि मोतीलाल नेहरू ने कहा था कि लैंग्वेज के बेसिस पर हम लोगों को टेरिटरी का वापस से रीऑर्गेनाइजेशन करना चाहिए। उन्होंने कहा जो कुछ करना है करो, लेकिन मुस्लिम मेजॉरिटी जो है वो डिस्टर्ब नहीं होनी चाहिए। Separation of Sindh from Bombay presidency ये भी कहा गया था, और इनफैक्ट ये तो खैर उन्होंने भी कहा था कि कर्नाटक और सिंध को अलग कर दिया जाना चाहिए। बाकी नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर और बलूचिस्तान में कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म करने की ज़रूरत है। फुल रिलीजियस फ्रीडम दिया जाना चाहिए और कम्युनिटीज़ को। Protection of religious, cultural, educational and language rights of Muslim ये भी कहा जाना चाहिए। तो खैर ओवरऑल सेंस में देखेंगे तो कुछ बातें जो कॉन्स्टिट्यूशनल बातें थी वो तो अच्छी थी जिन्ना की, गलत नहीं थी बल्कि सही थी। In fact we have adopted that thing also. लेकिन जो बाकी मुसलमानों को लेकर के इनका जो प्यार था, जो एक तरफा प्यार था, वो कहीं ना कहीं जो होता है जिन्ना के पॉइंट को गलत साबित कर देता है। देखिए, कभी भी आपको एग्रीमेंट करना होता है तो आपको फ्लेक्सिबल होना पड़ता है। कुछ बातों में कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा, कुछ बातें आपकी मानी जाएंगी, कुछ बातें आपको कॉम्प्रोमाइज़ भी करनी पड़ती हैं। तो दोनों ही अल्टीमेटली आपको तैयार रहना चाहिए, ठीक है। बाकी इसके बाद हम लोगों ने रिवॉल्यूशनरी मूवमेंट्स में चापेकर ब्रदर्स के बारे में देख रखा था, अलीपुर बॉम्ब कंस्पिरेसी ये सब देख रखा है। सो ये सब वापस से हम लोग, अ, नहीं डिस्कशन करेंगे because revolutionary activity वाले वीडियो में we have already discussed this, uh, in a very detailed manner. Khan Abdul Ghaffar के बारे में थोड़ी सी बातें कर लेते हैं because this is important. Khan Abdul Ghaffar Khan ये non violent soldier of Islam भी बोले जाते हैं, इन्हीं का नाम एकनाथ ईश्वर भी है। तो एकनाथ ईश्वर ये नाम जो है थोड़ा ध्यान रखिएगा, जनरली ये मिलता नहीं है इसलिए तैयार रखिएगा, ठीक है। खान अब्दुल गफ्फार खान जो होता है ये पश्तून फैमिली के थे और ये, अ, मतलब Peshawar valley of the British India, यहाँ पर ये अपना काम धाम करते थे, यहाँ पर ये चीज़ें करते थे, ठीक है। इनके बारे में है कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। इन्होंने क्या है खुदाई खिदमतगार बनाया था, सर्वेंट्स ऑफ गॉड के बारे में बनाया था। रेड शर्ट पहनते थे इसलिए जो होता है इनको रेड शर्ट्स भी बोला जाता था, इनकी कम्युनिटी को रेड शर्ट्स भी बोला जाता था।
और ये बेसिकली गांधी जी के पद चिन्हों पर ही चलते थे। सत्याग्रह इन्होंने भी चलाया था, सत्याग्रह की बातों को इन्होंने भी आगे बढ़ाया था। बाकी इसके बारे में आप लोग पीडीएफ से पढ़ लीजिएगा क्योंकि ज़्यादा कुछ खास है नहीं, और इनकी कहानी के बारे में ही बताया गया है खान अब्दुल गफ्फार खान में क्या किया गया था, क्या नहीं किया गया था। इसके अलावा जियातरंग मूवमेंट था जो कि ट्राइबल मूवमेंट था। शुरुआत में ये एक रिलीजियस मूवमेंट था, लेकिन बाद में आगे जा करके यदुनाथ की सरकार में हुआ क्या कि बाद में नागा जो वुमेन थी रानी गैडिलियो, ये भी आ गई थी और इन्होंने भी क्या है कि नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट में बढ़ चढ़ करके, सॉरी नॉन कोऑपरेशन नहीं, आगे सॉल्ट सत्याग्रह जब होगा तो उसमें बढ़ चढ़ करके हिस्सा लिया जाएगा और फिर बाद में जो ब्रिटिशर हैं वो लोग इनको गिरफ्तार कर लेंगे और गिरफ्तार करने के बाद में अल्टीमेटली इनको आफ्टर इंडिपेंडेंस ही मतलब छुड़ाया जाएगा। तो ये इसके अलावा धरसना सत्याग्रह है, क्या चीज़ है ये हम लोग बाद में बात करेंगे। जब सत्याग्रह, सॉल्ट सत्याग्रह हम लोग डिस्कस कर लेंगे तब हम लोग इनके बारे में बातें करेंगे, ठीक है। तो सॉल्ट सत्याग्रह हमें डिस्कस करना है इसके बाद से, एंड देन हम लोग आ जाएंगे अपने राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस पे। तो फिलहाल सॉल्ट सत्याग्रह के बारे में हम लोग को डिस्कस करना है, लेकिन हम लोग करेंगे इसको अपने नेक्स्ट सेशन में। सॉल्ट सत्याग्रह और this other movements related with the independence, ये हम लोग बात करेंगे नेक्स्ट सेशन में। सीडीएम, सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट और उसके आगे की चीज़ें, ठीक है। चलिए फिर कोई डाउट रहेगा तो अपने डाउट को ईमेल या फिर टेलीग्राम करके पूछिएगा, दोनों की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। बाकी पीडीएफ को एक्सेस करने के लिए मेंबरशिप ले सकते हैं आप, gs मेंबरशिप जो कि यूट्यूब की मेंबरशिप है, ज्वाइन बटन पे क्लिक करके आपको मेंबरशिप मिल जाएगी और फिर पीडीएफ का एक्सेस भी मिल जाएगा। बाकी मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye and thank you so much.